तो सबसे पहले अर्बी को बॉयल करकर ले लिया है अर्बी में उतना पानी डालेंगे जितनी ये सिर्फ थोड़ी सी गले नाकी घुल जाएं तो इसके यहां पर बड़े-बड़े पीस कर लेंगे बड़े छोटे जैसे भी पीस आप चाते हैं और यहां पर दो बड़े-बड मेद हाटि कर लेते हैं तो हिंग बहुत जरूरी है अम्मकुर ले लिया है धनिया पाउडर अजवंचाहु नरम मसालाह सब्साइओ काल यहां थोड़ी सिव yamini देलीए जो बादि दोर करती हैं तो मेंढ लेंगे साथ में तो बाक़ी की हर्बी भी कटकर करने हैं तो यहां पर एक कडाई में तेल ले लेंगे तो परेण बंदे प्रहिं तो जैसे ही तेल गर्म होगा सबसे पहले एसमें अजवाइन और मेथि डाल देंगे जैसा कि मैं बता चुकी हूँ मेथि और यजवाइन और हीनु तीनों बादी दूर करने के लिए है तो इन्हें लेना बहुत भी ज़रूरी है। consulting बहुत बहुत नदिया है। प्याज और हर्यमिर्च भीर लाल देते हैं। तो प्याज को बड़ी है मिर्च नहरा होने तक हम इसे भूल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं प्याज रेडी है अब इसमें मसाले एड़ कर देंगे तो लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर और गर्म मसाला साथ ही यहां पर तूटेबल स्पून धनिया पाउडर मिला रहे हैं और इससे खटा टच देने के लिए अमचूर पाउडर यहां मिला रही हूँ इससे अर्भी का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है आप खाके ट्राय करके जरूर देखिए तो मसाले रोस्ट होने के बाद इसमें अर्भी मिला देंगे इसे अच्छी तरह चला देंगे और साथ इसमें नमक भी मिला देंगे जिससे की अच्छी तरह एक्वली नमक भी सारी सबजी में पहुँच जाए तो हमें इसे ज्यादा मैश नहीं करना है बिल्कुल हाथ को हलका रखते हुए इसको मिक्स करेंगे तो जैसे आलू की सबजी बनाते हैं सूखी पूरी के साथ खाने के लिए उस तरह से हम इसे बना रहे हैं तो इसे हलका हलका सा थोड़ा सा मैश कर देंगे वह इसलिए जिससे की सारे मसाले और नमक इसमें अच्छी तरह एड़्जस्ट हो जाए तो धपकर पकाने के बाद इसे फिर से मिक्स कर देते हैं अच्छे से तो यह बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है यहां पर अब इसमें धनिया पत्ति आइट कर देते हैं देखने में यह बिल्कुल आलू की सूखी सबजी जैसे लग रही है तो अर्भी को अच्छी तरह से धनिया पत्ति के साथ मिक्स कर देते हैं जिने बादी है वो अर्भी की सबजी में हींग अजवाइन और मेथी जरूर यूस कीजिए इससे बादी दूर हो जाती है अभी की सबजी बिल्कुल तैयार है आप भी इसे ट्राइ कीजिए और अग झाल दिसे